नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन की प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। आज हम एक स्टेटमेंट प्रूव करेंगे कि if V is a finitely dimensional vector space and T V to V a linear transformation, और क्या दे रखा है कि अगर हमारे rank T की और rank T स्क्वायर जो है वो अगर इक्वल हो जाए तो R T intersection N T is equals to singleton zero हो जाएगा। और ये क्या इंप्लाई करेगा कि वी जो है वो हमारा आर टी डायरेक्ट सम होगा एन टी का। अब यहाँ पे एक चीज़ है कि इन जनरल जो है वो रेंज स्पेस और null space का इंटरसेक्शन जो है वो सिंगलटन ज़ीरो नहीं होता है इन जनरल। और इन जनरल rank जो है टी की rank T स्क्वायर के इक्वल ये भी नहीं होते इन जनरल, ठीक है। तो इन पहले हम दोनों चीज़ों को देख लेते हैं कि ये इन जनरल क्यों ट्रू नहीं होते हैं। जैसे यहाँ पे इसको देख लेते हैं पहले हम, यहाँ पे एक एग्जांपल से हम इसको देखेंगे कि ये हमारा जो है इंटरसेक्शन ज़रूरी नहीं सिंगलटन ज़ीरो आए। तो यहाँ पे हम लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन ले लेते हैं टी आर टू से are to किस तरह से डिफाइन करते हैं, T x comma y is equals to zero comma x, ठीक है। अब इसका हम रेंज स्पेस निकालें। रेंज स्पेस क्या होता है कि R T is equals to T x comma y belongs to R two such that x comma y belongs to R. और टी एक्स कॉमा वाई हमारा किस तरह से दे रखा है, ज़ीरो कॉमा एक्स, ठीक है। और एक्स हमारा कहाँ बिलोंग करेगा, आर में। अब यहाँ पे इसको हम क्या लिख सकते हैं, zero comma c belongs to R two such that c belongs to R, ठीक है। यहाँ पे ये एक्स वेरिएबल था, फिर हमने उसको नंबर में लिख लिया सी, लिख सकते हैं इस तरह से। रेंज से रेंज स्पेस मिल गया। अब हम null space की बात करें तो null space में क्या करेंगे हम, सबसे पहले एक आर्बिट्रेरी एलिमेंट ले लेते हैं एन टी में। एन टी में हमारा एन टी किस तरह से होता है, null space ये हमारा उन एलिमेंट्स का कलेक्शन होता है डोमेन के। डोमेन हमारा यहाँ पर अगर वेक्टर स्पेस वी है such that T x is equals to zero, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एक्स आर्बिट्रेरी ले लिया। अब ये जो एक्स आएगा वही जो है उसी तरह के N N N N T में एलिमेंट होंगे। यहाँ पे एक्स हमारा कहाँ है, are to में बिलोंग कर रहा है, तो एक्स हमने किस तरह से लिख लिया, एक्स कॉमा वाई टाइप से। अब यहाँ पे एक्स एन टी में है तो ये इंप्लाई करेगा T x is equals to zero, और ये क्या इंप्लाई करेगा, T x comma y is equals to zero comma zero. यहाँ पे जीरो वेक्टर भी हमारा ये are to का जीरो वेक्टर है। Are to में जीरो वेक्टर किस तरह से होता है, जीरो कॉमा जीरो। और ये हमारा किस तरह से हो जाएगा, टी एक्स कॉमा वाई, और ये इंप्लाई ये जो डिफाइन कर रखा है ये किस तरह से डिफाइन कर रखा है, zero comma x which is equals to zero comma zero. तो यहाँ से देख सकते हैं कि एक्स हमें क्या मिल गया, ज़ीरो मिल गया। तो एक्स हमारा जो है ये हमने लिया था are to में, ये किस तरह से हो जाएगा, ज़ीरो कॉमा वाई टाइप का। तो null space हमारा डिफाइन करेंगे तो किस तरह से आएगा, N T is equals to zero comma y belongs to R two, y belongs to R, और इसको हम चाहे ज़ीरो कॉमा एक्स लिख लें, ठीक है, या फिर हम इसमें इसको अगर उसमें लिखना चाहें नंबर्स में तो इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं।
C belongs to R, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये एन टी और आर टी ये दोनों क्या हैं, इक्वल हैं, इक्वल हो गए तो यह क्या इम्प्लाई करेगा, R T is equals to N T. तो इस एग्जाम्पल से हम देख सकते हैं कि यहाँ पे ज़रूरी नहीं आर टी जो है इंटरसेक्शन एन टी के साथ सिंगलटन ज़ीरो आए, जबकि यहाँ पर ये इक्वल भी हो सकते हैं। अब हम यहाँ पे दूसरी चीज़ देख लेते हैं कि rank टी जो है वो rank टी स्क्वायर के इक्वल नहीं होती है इन जनरल, और अगर ये इक्वल हो गई तब ये हमारी कंडीशन भी होल्ड कर जाएगी। अभी हमने थ्योरम का स्टेटमेंट प्रूफ जो है वो स्टार्ट नहीं किया है। अब यहाँ पे हमने एक लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन डिफाइन किया टी वन आर टी से आर टी स्क्वायर पे, और इसको डिफाइन करा हमने define as T one Z is equals to T Z. अब फंक्शन में क्या होता है कि यहाँ पे ये जो हम एलिमेंट लेते हैं ये कहाँ से लेते हैं, डोमेन से लेते हैं, तो यहाँ पे ये जेड कहाँ का एलिमेंट होगा, आर टी का होगा, और आर टी हमारा किस तरह से है, T X such that X belongs to V. तो इसका मतलब ये हुआ कि Z belongs to R T ये इंप्लाई करेगा there exist X belongs to V such that T X is equals to Z. तो अब हमने यहाँ पे टी वन जेड को हमने टी जेड डिफाइन किया था, तो अब यहाँ पे हम जेड की वैल्यू पुट कर देते हैं, तो ये टी वन जेड ये किसके इक्वल हो जाएगा, टी, यहाँ पे ये जेड था, जेड की जगह पर हम रख देंगे टी एक्स, और ये इक्वल हो जाएगा टी स्क्वायर एक्स के, ठीक है। अब यहाँ पे हमें शो क्या करना है, टी वन को दिखाना है कि ये हमारा ऑन टू होगा। इन जनरल ये ऑन टू ये हमेशा होगा, आर टी से आर टी स्क्वायर पर हमें एक ऐसा लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन जरूर मिल जाएगा जो कि ऑन टू हो, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, for any Y belongs to R T square जो है ऑन टू हम किस तरह से प्रूफ करते हैं कि डोमेन में कोई भी एलिमेंट हम वाई लें उसके लिए हमें एक्स जो है वो इसके को डोमेन में हम कोई वाई लें उसके लिए हमें एक्स मिल जाए such that F of X is equals to Y, ठीक है। ये हमारी ऑन टू की डेफिनेशन है। तो हमने यहाँ पे कोडोमेन में एक एलिमेंट लिया Y belongs to R T square, तो उसके लिए हमें क्या ढूंढना है कि एक जेड मिल जाए आर टी में, ठीक है। अब यहाँ पे ये हमने आर्बिट्रेरी वाई लिया है आर टी स्क्वायर में, और आर टी स्क्वायर में हमारे किस तरह के एलिमेंट होंगे, यहाँ पे, यहाँ पे हमारे टी स्क्वायर एक्स टाइप के होंगे। जैसे यहाँ पे आर टी में टी एक्स टाइप के हैं, और अगर यहाँ पे टी की जगह पर हम टी स्क्वायर पुट करें तो आर टी स्क्वायर में किस तरह के एलिमेंट होंगे, टी स्क्वायर एक्स टाइप के। तो यहाँ पे हमने क्या लिखा, y belongs to R T square, ये हो जाएगा T square X is equals to Y for some X belongs to V, और इसको हम लिख सकते हैं T T X is equals to Y, ठीक है। और यहाँ पे हमने टी एक्स किसको लिया था, जेड के इक्वल मान लिया था यहाँ पे, ठीक है, तो ये हो जाएगा T Z is equals to Y. और टी जेड हमारा किस तरह से डिफाइन है, यहाँ पे देख सकते हैं टी वन जेड किसके इक्वल है, टी जेड के। तो यहाँ पे ये हो जाएगा T one Z is equals to Y. अब यहाँ पे हमने वाई जो है वो आर्बिट्रेरी लिया था, उसके लिए हमें जेड कहाँ मिल गया, आर टी में, जिस जो कि ये कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है T one Z is equals to Y. तो ये इंप्लाई करेगा T one is a onto linear transformation. और ट्रांसफॉर्मेशन अगर ऑन टू होता है तो हम उसमें जानते हैं कि, ए, उसकी जो डोमेन होता है ना उसकी डायमेंशन को डोमेन की डायमेंशन से ज़्यादा हो जाएगी। रियल एनालिसिस में हम जानते हैं कि अगर कोई फंक्शन एफ है ए से बी में और ये फंक्शन ऑन टू होता है तो क्या होता है कि कार्डिनलिटी ऑफ ए जो है वो ग्रेटर देन इक्वल होती है कार्डिनलिटी ऑफ बी के। और वेक्टर स्पेस में क्या होता है कि कार्डिनलिटी जो है वो हमारी किस पे डिपेंड करती है, फील्ड पे डिपेंड करती है। वेक्टर स्पेस की कार्डिनलिटी क्या आएगी, इसकी कार्डिनलिटी आती है एफ की कार्डिनलिटी और उसकी पावर डायमेंशन वी, ठीक है। अब यहाँ पे वेक्टर स्पेस की डायमेंशन किसके ऊपर, कार्डिनलिटी जो है वो किसके ऊपर डिपेंड करती है, फील्ड के ऊपर। अब अगर फील्ड हमारा फाइनाइट है तब तो हम यहाँ पे कार्डिनलिटी की भी बात कर सकते हैं, लेकिन चूंकि ज़्यादातर हम फील्ड जो है वो आर सी और यही लेके चलते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे भी हमने आर ही ली थी एग्जाम्पल अगर हमने कोई किया था, तो इन जनरल जो है ऐसा नहीं होता है। लेकिन डायमेंशन के बारे में हमेशा कह सकते हैं अगर डायमेंशन फाइनाइट है तो हम उसमें देख सकते हैं। तो यहाँ पे लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन में भी अगर जो है टी ऑन टू है तो क्या होगा कि dimension of domain greater than equal होगी डायमेंशन ऑफ कोडोमेन के। तो यहाँ पे dimension of R T greater than equal होगा dimension of R T square. अब यहाँ पे एक चीज़ देखो, हम जानते हैं कि डायमेंशन अगर वी की ग्रेटर है डायमेंशन ऑफ डब्लू से, तो वी और डब्लू हमारा अगर वी का सब स्पेस है या फिर इससे कुछ रिलेट करता है तो वी जो है वो कंटेन करेगा डब्लू में, अगर सबसेट है डब्लू का तो डब्लू अगर सबसेट है वी का तो, ठीक है। तो सिमिलरली यहीं पे भी हमारा यही चीज़ है, आर टी जो है वो कंटेन करेगा आर टी स्क्वायर को। और इस तरह से अगर हम यहाँ पे टी स्क्वायर को फिर टी माने, जैसे टी वन मान लेते हैं, ठीक है, तो ये किसको कंटेन करेगा, ये कंटेन करेगा आर टी वन स्क्वायर और R T one square R T की पावर फोर आ जाएगा, लेकिन हम यहाँ पे टी क्यूब को भी कंटेन करेगा, ठीक है। इस तरह से ये जो है डिक्रीज होता चला जाएगा, यानी यहाँ पे ये इंक्रीज होता चला जाएगा, T, T square, T cube, T five, इस तरह से ये सब कंटेन करता चला जाएगा। तो हमारा मकसद ये नहीं था, लेकिन यहाँ से हमने एक चीज़ देखी कि ज़रूरी नहीं कि रेंज स्पेस जो है वो आर टी स्क्वायर के इक्वल हो, यानी डायमेंशन यहाँ पे हम देख सकते हैं डायमेंशन जो है वो हमारी इससे ग्रेटर भी हो सकती है। तो इन जनरल जो है वो रैंक हमारी टी की और टी स्क्वायर की इक्वल नहीं होती है इन जनरल। तो यहाँ पे हमने दो चीज़ें देखी कि ये भी हमारा इन जनरल ट्रू नहीं होता है, ये भी हमारा इन जनरल ट्रू नहीं होता है। अब हमें क्या करना है, अब हम करेंगे कि प्रूफ करेंगे इस स्टेटमेंट का। अभी तक हमने सिर्फ ये दो चीज़ें देखी थी, तो हम प्रूफ स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। अगर आपको कहीं भी इस तरह का प्रूफ करना हो ना, तो जब हम अब स्टार्ट करेंगे यहाँ से शुरू करेंगे प्रूफ। इससे पहले ये चीज़ें हमने सिर्फ समझने के लिए की थी, ताकि कोई ऐसा ना कहे कि ये तो इन जनरल ट्रू होता है। और इसको इन जनरल लोग इसलिए ज़्यादा समझ लेते हैं कि ये इन जनरल होता है क्योंकि यहाँ पे Rank-nullity theorem, जैसे dimension of V is equals to dimension of N T plus dimension of R T, ये Rank-nullity theorem है। इसको देख के जो है ना अंदाज़ा लगा लेते हैं कि ये इन जनरल भी ट्रू होगा, लेकिन ऐसा इन जनरल नहीं होता है। तो यहाँ पर हमने एग्जाम्पल भी देखा था, तो अब हम प्रूफ कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें दे रखा होगा कि if rank of T is equals to rank of T square, तो हमें R T intersection N T को जो है वो सिंगलटन ज़ीरो प्रूफ करना है। तो हम मान लेते हैं कि कोई x जो है वो बिलोंग करता है R T intersection N T में, ठीक है। अब हमें दिखाना है कि ये x या तो ज़ीरो होगा या तो नॉन ज़ीरो होगा। अगर ज़ीरो होगा तो हम जो है जो चाह रहे हैं वो हमें मिल जाएगा। तो x अगर R T intersection N T में है तो इसका मतलब क्या होगा कि x जो है वो आर टी में भी होगा और x जो है वो एन टी में भी होगा। और अगर आर टी में है तो ये क्या इंप्लाई करेगा कि there exist y belongs to V such that T y is equals to x. और अगर x एन टी में है तो ये क्या इंप्लाई करेगा, T x is equals to zero. अब यहाँ पे ये T y is equals to x है, हम क्या करते हैं दोनों तरफ टी ले लेते हैं, ऑपरेट कर देते हैं। तो ये हो जाएगा T square y is equals to T x, और टी एक्स हमारा क्या है ज़ीरो। तो यहाँ पे ये टी स्क्वायर वाई आ जाएगा। अब यहाँ पे देखो एक हमने लीनियर एक हमने ट्रांसफॉर्मेशन डिफाइन किया टी वन, जिस तरह से हमने पहले डिफाइन किया था आर टी से आर टी स्क्वायर पे, और किस तरह से डिफाइन किया T one Z is equals to T Z, जहाँ पे जेड हमारा कहाँ से है आर टी से, ठीक है। अब यहाँ पे देखो जेड हमारा आर टी में है तो इसका मतलब ये हुआ कि किसी टी एक्स टाइप का होगा। जेड में किस तरह के आर टी में किस तरह के एलिमेंट है, टी एक्स टाइप के। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि अब यहाँ पे देखो अगर हमने जेड पुट कर दिया टी वाई तो ये क्या हो जाएगा T one T Y is equals to T T Y, और ये क्या हो जाएगा टी स्क्वायर वाई के। तो यहाँ से हम उठा के ये चीज़ रख देते हैं, तो ये हो जाएगा T square y is equals to zero, तो ये इंप्लाई करेगा T one T Y is equals to zero. अब यहाँ पे देखो एक चीज़ हमें दे रखी है कि rank ऑफ टी जो है वो rank ऑफ टी स्क्वायर के इक्वल है। अब अगर इसकी rank इसके इक्वल है तो इसका मतलब क्या हुआ कि आर टी जो है वो आइसोमॉर्फिक हो जाएगा आर टी स्क्वायर के। कोई भी अगर दो वेक्टर स्पेस हैं उनकी डायमेंशन अगर सेम है, यहाँ पे rank का क्या मतलब है डायमेंशन ऑफ आर टी है ना, डायमेंशन ऑफ आर टी और dimension of R T square. तो हम कहते हैं कि अगर किन्हीं भी दो वेक्टर स्पेस की डायमेंशन अगर इक्वल है तो वो एक दूसरे के आइसोमॉर्फिक होंगे, फील्ड अगर सेम है, ठीक है। तो यहाँ पे किस तरह से हम कहते हैं कि जैसे यहाँ पे हमने एक डायमेंशन ले लिया वी का, ओवर एफ, और यहाँ पे डायमेंशन डब्लू ले ली हमने इक्वल ओ ओवर एफ, ठीक है। तो यहाँ पे अब एक चीज़ हम देखो जान, जानते हैं कि एक ट्रांसफॉर्मेशन हम डिफाइन कर सकते हैं वी एन एफ से एफ एन एफ पे, जो कि हमारा क्या होता है, आइसोमॉर्फिक होता है। तो ये चीज़ तो हम पहले ही प्रूफ कर चुके हैं। तो वी एन एफ जो है वो आइसोमॉर्फिक होगा एफ एन एफ के। सिमिलरली यहाँ पे डब्लू एफ जो चूँकि डायमेंशन हमारी सेम है तो ये भी आइसोमॉर्फिक होगा एफ एन एफ के। तो यहाँ से हम जानते हैं कि ये क्या है, आइसोमॉर्फिज्म, ये जो जो रिलेशन है ये हमारा इक्विवेलेंस रिलेशन होता है। तो यहाँ से हम इसको क्या कर सकते हैं, ट्रांजिटिव बता देंगे। तो ट्रांजिटिव है ये, तो ये हो जाएगा वी आइसोमॉर्फिक डब्लू, ठीक है। तो यहाँ पे आर टी जो है वो आइसोमॉर्फिक होगा आर टी स्क्वायर के, और कोई भी अगर दो वेक्टर स्पेस जो है वो एक दूसरे के क्या हो, आइसोमॉर्फिक हो, तो उनके बीच में हमेशा एक लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन एग्जिस्ट करेगा जो कि वन वन और ऑन टू हो। और एक चीज़ कि अगर दो सब वेक्टर स्पेस अगर आइसोमॉर्फिक हैं तो उसके बीच में अगर हमने कोई भी लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन लिया जो अगर वन वन है तो वो ऑन टू भी होगा, और अगर ऑन टू है तो वो वन वन होगा। ये चीज़ है, क्योंकि ऐसा तो नहीं होता है कि अगर दो जो है वेक्टर स्पेस आइसोमॉर्फिक है तो उनके बीच में हर एक ट्रांसफॉर्मेशन जो है वो वन वन और ऑन टू होना चाहिए, ऐसा ज़रूरी नहीं है। लेकिन यहाँ पे एक हमेशा मिलेगा, ये ज़रूरी है। तो यहाँ पे जो हमने टी वन पहले लिया था वो हमारा क्या प्रूफ किया था हमने कि वो ऑन टू है, ठीक है, ऑन टू हमने प्रूफ किया था। और यहाँ पे आर टी जो है वो आइसोमॉर्फिक है आर टी स्क्वायर के, और टी वन हमारा क्या है, ऑन टू है, तो वो वन वन भी हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पे हमने टी वन को हमने ये तो नहीं प्रूफ किया था कि टी वन जो है वो आइसोमॉर्फिक है, तो इसलिए हम डायरेक्टली नहीं कह सकते कि वो जो है लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन यही होगा जो इसको एक दूसरे के आइसोमॉर्फिक दिखा देगा, ऐसा हम इन जनरल नहीं कह सकते। लेकिन ये चीज़ तो हमने प्रूफ की थी कि ये ऑन टू है, और अगर ये ऑन टू है तो ये वन वन भी होगा। तो अब देखो यहाँ पे अगर टी वन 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 है तो ट्रांस लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन की एक प्रॉपर्टी क्या होती है कि T zero is equals to zero, और वन वन की डेफिनेशन क्या होती है कि टी एक्स अगर इक्वल है टी वाई के तो ये इम्प्लाई करेगा x is equals to y. अब यहाँ पे देखो टी वन टी वाई जो है वो ज़ीरो के इक्वल है और टी वन ज़ीरो वो ये भी ज़ीरो के इक्वल है, तो इसका मतलब ये और ये क्या हो गए, इक्वल हो गए। और जब ये दोनों इक्वल हैं तो यहाँ पर ये जो वेक्टर है ना ये भी क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। तो ये इम्प्लाई करेगा T y is equals to zero, और टी वाई हमारा क्या ले रखा है हमने, एक्स के इक्वल ले रखा है। तो यहाँ से क्या हुआ, this implies that x is equals to zero. तो एक्स हमारा क्या था, आर्बिट्रेरी था, तो इसका मतलब ये हुआ कि R T intersection N T is equals to क्या हो जाएगा, सिंगलटन ज़ीरो हो जाएगा। यहाँ पे R T intersection N T जो है वो सिंगलटन ज़ीरो आ गया। और Rank-nullity theorem क्या होती है, Rank-nullity theorem यानी R T plus nullity of T is equals to dimension of V. तो इन दोनों का हम इस्तेमाल करके कह देंगे कि वी जो है वो क्या हो जाएगा, R T direct sum of N T.
तो यहाँ पे ये चीज़ हमने प्रूफ कर दी। और ये हमारी कब जो है ट्रू होगी, जब आर टी की जो डायमेंशन है वो हमारी आर टी स्क्वायर की डायमेंशन के इक्वल आ जाए, यानी रैंक ऑफ टी जो है वो रैंक ऑफ टी स्क्वायर के इक्वल हो, तब हम ये चीज़ कह सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।